India में एमपीवी सेगमेंट की कार्स काफ़ी लिमिटेड ही अवेलेबल हैं और उन सभी में से कुछ कार्स ही प्रॉपर सेवन सीटर हैं, जो रियलिटी में प्रैक्टिकल एमपीवी कार्स हैं। वो आपकी अर्टिगा एक्सएल सिक्स और अब किया कैरेंस भी है। एक्सएल सिक्स के फेसलिफ्ट को लॉन्च करने के बाद कंपनी ने ये प्रूफ कर दिया है कि अब ये कार सिर्फ एक कॉमर्शियल पर्पस के लिए नहीं है। कार के डिज़ाइन और फीचर्स को इतना ज़्यादा अपग्रेड किया गया है, जिसके बाद अब ये कार कोई भी नॉर्मल यूज़ के लिए भी आराम से परचेज करना चाहेगा। और किया कैरेंस को तो कंपनी ने डिज़ाइन ही इतना एडवांस किया है, जिसके बाद ये कार एमपीवी प्लस एसयूवी जैसी ही दिखाई देती है। और कार में फीचर्स भी मिड सेगमेंट की सभी एमपीवी कार से काफ़ी एडवांस हैं, इसीलिए कार की सेल भी लॉन्च होते ही काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। पर अब एमपीवी सेगमेंट में ही एक और कार की एंट्री होने वाली है, जो लुक्स और फीचर्स के मामले में एक्सएल सिक्स और कैरेंस दोनों को ही पूरी टक्कर देने वाली है। कार का नाम है स्टार गेजर, जो कि हुंडई की तरफ से लॉन्च की जाएगी और इंडिया में हुंडई की ये सबसे पहली एक प्रॉपर एमपीवी कार होने वाली है। इस कार को कंपनी ने डायरेक्ट सुजुकी अर्टिगा को कंपटीशन देने के लिए बनाया है। Hyundai stargazer Kia Carens के प्लेटफॉर्म पर ही बेस्ड है, क्योंकि किया भी हुंडई की ही कंपनी है, इसीलिए दोनों कार्स के प्लेटफॉर्म को शेयर किया जाएगा, जिसके बाद कार की लेंथ और व्हील बेस हमें थोड़ा सिमिलर ही देखने को मिलेंगे। कार का जो फ्रंट लुक है वो हुंडई की स्टारिया से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होगा, जिसमें फ्रंट में काफ़ी बड़े साइज की ग्रिल आपको देखने को मिलेगी और एक फुल साइज डीआरएल भी आपको बोनट के साथ ही देखने को मिलेगी। कार के जो हेडलैम्प्स है वो थोड़ा सा नीचे हैं, जैसे कि आपको क्रेटा में भी देखने को मिलते हैं। कार की जो साइड प्रोफाइल है वो आपको थोड़ी सी किया कैरेंस से सिमिलर ही देखने को मिलेगी और कार रियर लुक से काफ़ी ब्रॉड दिखाई देती है। तो लुक्स के मामले में कार काफ़ी अच्छी है और अपने कॉम्पिटिटर्स को बराबर की टक्कर भी दे सकती है। कार का जो इंटीरियर है वो भी आपको सेम हुंडई की क्रेटा और स्टारिया के जैसा ही देखने को मिलेगा और कार में फीचर्स भी काफ़ी एडवांस दिए जाएंगे। कार का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो स्टारिया के जैसा ही रहने वाला है, जो कि कार को ड्राइव करने में भी हमें काफ़ी प्रीमियम सा फील देता है। स्टार गैजर में भी आपको क्रेटा से सिमिलर ही इंजन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें टर्बो और नॉन टर्बो दोनों ही इंक्लूड रहेंगे। तो ये कार एक बड़ी फैमिली के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन होने वाली है। अब बस देखना यह है कि कंपनी इस कार को कितने प्राइस पर लॉन्च करती है। तो कार काफ़ी अच्छी है और अगर कंपनी इस कार को अर्टिगा और कैरेंस के प्राइस के बीच में ही लॉन्च करती है तो ये कार भी काफ़ी अच्छे नंबर्स में सेल हो सकती है। और अगर आपको कार पसंद आ गई हो, आप भी नीचे वाले सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबा सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।